नमस्कार दोस्तों, आज की कहानी है बूढ़ा मानिहार, स्वर्गीय लक्ष्मीकांत महापात्र द्वारा लिखित। चलिए आज की कहानी बूढ़ा मानिहार सुनते हैं। फागुन का महीना समाप्त होने वाला था। दोपहर की चिलचिलाती धूप में एक बूढ़ा गाँव में आया। करीब साठ साल का, दांत गिर चुके थे। सिर के ही नहीं, सीने के बाल भी सन्न हो चुके थे। बूढ़े के सिर पर एक टोकरी थी। घुटनों तक गर्दा पूता था। शरीर पसीने से लथपथ हो रहा था। पसीने की धारा एड़ी तक बह चली थी। गाँव के छोर पर एक मकान था। उस पक्के मकान का लंबा चौड़ा बाहरी बरामदा साफ़ सुथरा था। मज़बूत छप्पर के साथ दो पल्ले वाले किवाड़ उसका अभिजायत प्रकट करते थे। बूढ़ा उस बरामदे पर बोझ उतारकर धम से बैठ गया। कुछ समय के बाद अंदर से एक नौकरानी बाहर निकली। नौकरानी उससे पहचानती थी। उसने बूढ़े से पूछा, अरे मनिहार, चूड़ियाँ लाए हो? बूढ़े ने जवाब दिया हाँ हाँ। फिर बोला, बिटिया थोड़ा पानी पिला दे। बूढ़ा आदमी हूँ, धूप से गला सूखा जा रहा है। नौकरानी पानी लेने चली गई। कुछ समय के बाद एक लोटा पानी लाकर उसने रख दिया। बूढ़े ने लोटा उठाकर पानी पी लिया। पानी पी चुकने के उपरांत एक लंबी सांस छोड़कर बोला, बिटिया, तुमने अच्छा पुण्य कमाया। नौकरानी बोली, बस बस करो, चलो, बहू जी बुला रही है, कैसी चूड़ियाँ लाए हो, वे देखना चाहती हैं। बूढ़ा अपनी टोकरी उठाकर आन अंदर चला गया। डयोडी के पार होते ही अंदर प्रशस्त आँगन है। पक्के आँगन की एक तरफ़ चौपाल है, बाईं तरफ़ खास दरवाज़ा। दरवाजे पर ही घूंघट किए हुई नहीं, नई बहू खड़ी थी। बूढ़े ने बोझ उतार दिया और खड़ा हो गया। बहू ने धीरे से नौकरानी से कहा, पूछो कैसी चूड़ियाँ हैं? नौकरानी स्वभाव से ही बातूनी थी। बोली, छी, बूढ़े मर्द में इतना, छी, बूढ़े मर्द से इतना शर्माती हो, खुद टोकरी से क्यों नहीं देख लेती? नौकरानी की बात बहू को खूब पसंद आई। घूंघट को कुछ उठाकर मुस्कुराहट के साथ टोकरी के पास चली गई। बहू का चेहरा दिख पड़ा। चेहरा क्या था? चाँद का टुकड़ा और चंपे के फूल की तरह गोरी देह थी। चार अंगुल के लाल किनारे वाली मयूर कंठी साड़ी में वह खूब सुहाती थी। साड़ी से झांकती हुई वह सलोनी चंपक गोरी सोने की तरह झलकती थी। बूढ़े की आँखें तृप्त हो गईं। इतनी सुंदर सुशील बहू उसने कभी नहीं देखी थी।
बूढ़े ने एक टक देखा, देखता ही रहा। कुछ बोलने की इच्छा हुई, पर उसकी वाणी निकली ही नहीं। देर तक खड़ा रहा, फिर बोला, माँ कहो क्या पसंद है? माँ संबोधन से वह अपने आप फूला नहीं समाया। बहू ने शर्म छोड़कर कहा, आसमान तारा वही चूड़ी है। वाह, क्या मिठास थी उस वाणी में। ऐसी मीठी बात तो उसने कभी सुनी नहीं। उस वाणी की अनुगुंज उसे देर तक सुनाई पड़ी। बूढ़ा बोला, न आसमान तारा वाली तो नहीं है, पर झिलमिली मील छिरी नग वाली बिंदी वाली चूड़ियां हैं। इनमें से पसंद हो तो लो, आसमान तारा बनाते ही ला दूंगा। बहू ने मुट्ठी भर चूड़ियां चुन ली, पर वे पहुंची में पर पर वे पहुंची में आएगी कि नहीं कौन जाने। बूढ़ा बोला, अच्छा माँ जी हाथ दो, मैं कुछ के पहना दूं। बहू कैसे हाथ बढ़ाती, असमंजस में पड़ गई। बूढ़ा बोला, माँ मुझसे शर्म करती हो, मैं तो तेरा बेटा हूँ। अपने बेटे से माँ कभी शर्मा करती है? तब नौकरी ठहाके से हंसते हंसते बोली, मालकिन बहुत अच्छा बहुत अच्छा, आपको एक बूढ़ा बेटा मिल गया, क्या किस्मत है। बहू ने उसकी तरफ देखकर कहा, अरे चुप। बहू ने हाथ बढ़ाए, वाह कितने सुंदर और मुलायम, उंगलियां उसकी ऐसी हैं मानो चंपे की कलियां हैं, पंजा चिकना और ताजा, कलाकार की विशेष कलाकारिता थी। वह चूड़ियां कितनी अच्छी लगती है, क्या यह मनुष्य का हाथ है? नहीं, किसी देवता ने विशेष श्रम से अपने कला नैपुण्य से इसका सृजन किया है। बूढ़े को अपने पहले अपने रूखे गंदे हाथों से उसे छूने की हिम्मत नहीं हुई। उसके बाद बाएं हाथ में बहू की मुट्ठी पकड़ ली, धीरे धीरे चूड़ियां घुमाई। उसे डर था कि कहीं कोई चूड़ी न टूट जाए और बहू के हाथ कटकर खून न बहने निकले। एक चूड़ी पहनने के बाद बूढ़े के दिल की धड़कन कुछ शांत हुई। बहू का हाथ पकड़कर चूड़ी पहनाते समय बूढ़ा फूला नहीं समाता था। उसे ऐसा अनुभव हुआ कि उसने उसके जीवन के समस्त सुखों और आशाओं की पूर्ति हो गई। वह सोचने लगा, काश इसी हाथ को मुझे रोज चूड़ियां पहनाने का मौका मिलता। इसी वक्त अंदर से मालकिन आ गई। सास जी को देखा, बहू घूंघटा खींचकर अंदर चली गई। सास जी ने नौकरानी से पूछा, अरे क्या चूड़ियां ले रही थी? हाँ छोटी मालकिनी ने ये चूड़ियां चुनी है। क्या दाम है? सास जी ने पूछा। बूढ़ा, ये दो चार चूड़ियां हैं, इनका क्या भला दाम हो सकता है? सास जी तो देखे कि कितनी चूड़ियां हैं। बूढ़ा, अपनी माँ से क्या पैसे लूं?
सास जी ने नौकरानी से पूछा, क्या बात है, किसे माँ कहता है? नौकरानी मुस्कुराती हुई बोली, आप जानती नहीं, यह लड़का छोटी मालिकिन का बेटा बन गया, बेटा। सास जी हँसी बोली अच्छा अब की बार पैसे ले लो, दूसरी बार न लेना, तुम गरीब आदमी हो। बूढ़ा तत्काल बोल पड़ा, ना ना, मैंने अपनी माँ को दे दिया, मैं कभी पैसे नहीं लूँगा, दो चार चूड़ियाँ के लिए मैं गरीब नहीं बनूँगा। बूढ़ा चूड़ी हार चूड़ियाँ वहीं छोड़कर अपनी बोझ उठाकर चल पड़ा। पीछे से कितना पुकारा गया, लेकिन उसने सुना ही नहीं। नौकरानी मालकिन के कहने पर कुछ दूर तक पीछे पीछे गई, पर पीछे मुड़कर देखा तक नहीं। उस दिन से वह चूड़ियाँ बूढ़ा हर हफ़्ते में प्राय दो बार आकर आया करता था। चूड़ी रोज़मर्रा जीवन की ऐसी कोई जरूरत, ज़रूरी चीज़ नहीं जो लोग रोज खरीदा करें। कभी कभार तीज त्यौहार के दिन औरतें नई चूड़ियाँ लेती हैं। बूढ़ा आता और दो चार पैसे की चूड़ियाँ बेचकर चला जाता। केवल चूड़ियाँ बेचना उसका उद्देश्य न था। वह आता था अपनी बहू माँ को देखने। जिस दिन आता किसी के किसी से बिना पूछे ड्योढ़ी पार कर आँगन तक चला जाता, बिना बोझ उठाए बुलाता, माँ जी नई चूड़ियाँ चाहिए? उस, उसकी आवाज़ सुनकर बहू झटपट दरवाजे पर आकर खड़ी हो जाती। बूढ़ा उसे एक नज़र निहार कर खुश हो जाता, पूछता, माँ जी चूड़ियाँ चाहिए? शायद वह लेना चाहे और उसके चंपक गोरे का कोमल हाथों से वह चूड़ियाँ पहना दे, लेकिन बहू सिर हिलाकर नहीं का संकेत दे देती थी और बूढ़ा वापस चला जाता था। यही किसी दिन बहू को निकलने में देर हो जाती तो नौकरानी शोर मचाती, छोटी मालकिन तुम्हारा बेटा आ गया। दो चार बार नई चूड़ियाँ चाहिए, नई चूड़ियाँ चाहिए बोल बोल सुनने के कारण माँ अंदर से आ पहुँचती। बूढ़ा जब भी आता यही क्रम, यही अभिनय चलता। लौटते वक्त बूढ़ा सोचता, माँ जी को आसमान तारा वाली चूड़ियाँ चाहिए, किसी दिन वह ज़रूर ला देगा। अंत में तय किया, आने वाली रज संक्रांति के समय कहीं न कहीं से मुट्ठी भर आसमान तारा चूड़ियाँ जुगाड़ करूँगा और ला दूँगा। माँ जी चूड़ियाँ पहनेंगी, मुझे पहनाने का मौका मिलेगा। कुछ चूड़ियाँ उसे दे जाऊँगा। यह सोचते सोचते बूढ़े का मन प्रसन्न हो जाता है। बूढ़ा रज संक्रांति की प्रतीक्षा कर रहा था। वह अब की संक्रांति उसके लिए खुशी का अवसर है। वह अपनी माँ के लिए आसमान तारा वाली चूड़ियाँ ज़रूर पहुंचाएगा। उसकी माँ कितनी खुश होगी। देखते देखते ही बैसाख आ गया। आखिरकार वह ठहरा एक बूढ़ा आदमी। रोज रोज बैशाख की कड़ी धूप में गांव गांव पैदल चलता, जहां तहां पानी पीता। वक्त पर खाना न खा पाने के कारण बूढ़ा को बुखार चढ़ गया। रोज बुखार और तेज बढ़ने लगा, हाथ पैर सूज गए।
सबके मुंह से एक ही बात निकली, अब की बार बूढ़ा नहीं रहेगा। लेकिन बूढ़े को कोई चिंता नहीं थी। वह हमेशा केवल यही सोचता था। बहुत दिन बीत गए, वह अपनी माँ जी को देखने नहीं जा सका, इसलिए वह प्रायः छटपटाता रहता था। रज संक्रांति समीप आ गई। बूढ़ा दो महीने से माँ जी को देखने नहीं जा सका। अगर चला जा सकता तो एक बार जरूर देख आता, लेकिन चाहे जैसी भी हो रज क्रांति को आसमान तारा वाली चूड़ियां पहुंचाना पड़ेगा। बूढ़े ने खुद को बहुत कष्ट सहकर आसमान तारी वाली कुछ चूड़ियां बनाई। इसी इसलिए खुद चूड़ियां बनाई कि कहीं दूसरे की बनाई चूड़ियां उसको पसंद न आए। साठ साल के अपने मनिहर जीवन में जो कारीगरी और निपुणता उसने प्राप्त की थी, उसके उपयोग से चूड़ियां तैयार की। एक दिन एक दिन के काम पर भले ही चार चार दिन लग जाए, पर काम पक्का होना चाहिए। रज क्रांति के दो दिन पहले काम समाप्त हो गया। मन अगर चंगा तो कठौती में गंगा। ऐसी बनावट की चूड़ियां कभी उसके हाथ से बनी ही न थी। चूड़ियां देख बूढ़े का दिल खुश हो गया। माँ जी की कलाइयों में ये चूड़ियां खूब सोहेंगी। रज क्रांति के पहले दिन को पहला रज कहा जाता है, जिस दिन बहू बेटियां नई साड़ियां और नई चूड़ियां पहनती हैं। तमाम रात बूढ़े की आंखों में नींद नहीं आई। सुबह उठकर बूढ़े ने सोचा, चल तो नहीं सकता, क्या करूं, और किसी को भेजा भी नहीं सकता। काफी दिन हो गए हैं, माँ जी को देखा भी नहीं। कितने दिन और जीऊंगा, कुछ ही दिनों का मेहमान हूँ, जाऊं आखिर बार देखे आऊं। बहू माँ के हाथों की सुंदरता की याद आती है। उसके शरीर में जाने कहाँ से नई शक्ति का संचार हो गया। उस उन कलाइयों में चूड़ियां पहनाने का निश्चय कर भोरी में खा पी कर गमछे में चूड़ियां लपेट कर वह चल पड़ा। बड़ी तकलीफ हो रही थी। लड़खड़ाते हुए डग भर भरने के बाद पांच कोस का लंबा रास्ता था। पहुंचते पहुंचते दोपहर हो गई थी। जहां खड़ा होकर बूढ़ा पुकारता था, उसी आंगन में जाकर खड़ा हुआ। मन में अपार उमंग और उत्साह भरा हुआ था। पुकार लगाई, चूड़ियां चाहिए, कोई जवाब नहीं मिला। फिर पुकारा, फिर पुकारा, माँ जी चूड़ियां ले लो, फिर भी कोई जवाब नहीं आया। बूढ़े का धीरज टूट रहा था। बार बार पुकारता लेकिन कोई जवाब नहीं आता। एक ही पुकार से उसकी माँ जी दरवाजे पे आ खड़ी होती थी। फिर पुकारा, माँ जी मैं ही आया हूँ, तुम्हारे लिए चूड़ियां लाया हूँ। अब की बार मालकिन स्वयं आ गई। उसने पीछे उसके पीछे वही नौकरानी थी। मालकिन को देखकर बूढ़ा बोला, मेरी माँ कहाँ गई? मैं उनके लिए आसमान ताला वाली चूड़ियां लेकर आया हूँ, रज क्रांति के समय पहनेंगी। दूसरा दिन होता तो नौकरानी अब तक शोर मचा देती, पर वह चुप थी।
मालकिन आहिस्ते आहिस्ते बोली, न चूड़ियां न चूड़ियां नहीं चाहिए। बूढ़ा मानने वाला न था। ना ना, मैं अपनी माँ जी के लिए बड़े प्रेम से खुद बनाकर लाया हूँ। मालकिन, ना किसी को चूड़ियां नहीं चाहिए, जाओ। बूढ़ा, अच्छा चूड़ियां न ले पर माँ जी को एक बार बुला दो, मैं देखना चाहता हूँ, काफी दिन हो गए हैं नहीं देखा। मालकिन, उसे देखना संभव नहीं। बूढ़े के सिर पर मानो ब्रज टूट पड़ा। माँ जी के दर्शन भी नहीं हो सकेंगे। मैं एक बार उन्हें देखना नहीं सकता, सिर्फ एक बार। बूढ़े की आंखें डबडबा आई, वह रो पड़ा। सिर्फ एक बार देखना चाहता हूँ, मैं तो ज्यादा दिन जीऊंगा भी नहीं। मालकिन ने बहू को बुलाने के लिए नौकरानी से कहा। नौकरानी अंदर गई। कुछ क्षण के बाद बहू आकर दरवाजे पे खड़ी हुई। आते वक्त वह हमेशा मुस्कुरा देती थी। बूढ़ा भी उसे देखकर फूला नहीं समाता था, लेकिन आज बिन किसी आहट अथवा चंचलता के वे चुपचाप आकर खड़ी हो गई। न वह चार अंगुल के लाल किनारे वाली मयूर कंठी साड़ी पहने हुई थी और न चेहरे पे बले की सफेद मुस्कान। वह सफ, वह एक सफेद धोती पहने हुई थी। बूढ़े का शरीर कांपने लगा, सिर में चक्कर आ गया। बूढ़े की पलकें अपने आप बंद हो गईं। फिर पलकें।